Welcome to EasyFoodMaking.com आज हम बनाने जाएरें पनेरी 65 बहुत ही spicy इंडो चैनिज दिश है जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है आप इसको शाम के नाशते के साथ या किसी भी ड्रिंक के साथ ले सकते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना पनेरी 65 बनाने के लिए हमने 200 ग्राम पनेरी लिया है जो पिल्कुल फ्रेश होममेड है मौर्णिंग में हमने इसको बना दिया था हम इसमें डालेंगे 1 टी स्पून जिंजर गार्लिक पेर 1 टी स्पून चिली पाउडर 1 फोथ टी स्पून सॉल्ट या टेस्ट के अनुसार ले सकते हैं आप थोड़े से फ्रेश कटे हुए करी लीफ अब अच्छे से इन सारे चीजों को पनेर में मिला देंगे एजर मेरिनेट कर देंगे अच्छे से कोटिंग हो गई है सारे पनेर पे हम इसको एक साइड रख देते हैं हमने बाउल ले लिया है 3 टेबल स्पून कॉर्न स्टार्च लिया है 1 टेबल स्पून राइस फ्लॉर लिया है आप जहें तो इसको ले या ना ले अच्छे सेम कॉंटिटी में हमने मैद लिया है 1 टेबल स्पून इन तीनों चीज़ों को आप बाउल में डाल देंगे थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका धूल बना लेंगे राइस फ्लॉर हमने क्रंचनेस के लिए डाला है हमने थी टेबल स्पून पानी का यूज किया है गूल हमारे रेडीय बनके हमने हाफ लिमन लिया है लिमन जूस इसमें डाल देंगे अब चाहे तो कर्ड का यूज कर सकते हैं लेमन ये कर्ड कुछ भी ले सकते हैं यह दोनों चीजे में एक्साइट रख देंगे और ऑईल गरम कर लेते हैं वीटी कड़ाई लिए आप कोई भी पैन ले सकते हैं या कड़ाई इसमें रिफाइन डाल डालेंगे और गरम हो चुका है पहले हम वन पीस डाल के चेक कर लेंगे एक पीस को उठाएंगे और इसमें अच्छे से कोटिंग करेंगे डारेक्ट हम गरम तेल में डाल देंगे अलमरा बिल्कुल रेडी है इसी तरह से हम पनीर को डिप करके वन बाई वन डालते जाएंगे फ्लेम को हमें बिल्कुल फुल रखना है पनीर को हमने डीप्राइ कर लिया है गोल्डन ब्राउम होने तब अब इसको निकाल लेंगे प्लेट में जो बच्चे हुए पनीर थे वह भी हमने गोल्डन ब्राउम कर लिया है गैस आफ कर देते हैं इसको भी निकाल लेते हैं सारे पनीर को निकाल लिया है हमने सेम वही कडाई लिया है अगर आप नया पैन या नया कडाई लेते हैं तो इसमें ऊपर से ओई चारो तरफ डालें कुछ इस तरह से ताकि वह अच्छे से लग जाए चारो तरफ और हमारा जाद अगर मुरा है फ्लेम प्रिकुल लो कर दे गार्लिक पारिक पते हुए वन टेबल एक पून गार्लिक हमारा लाइट ब्रॉण हो चुका है मिसमें हाफ चोटे से कटे हुए प्याज कोट कुछ पीसे स्कैप्षित कंगे राफ कैप्षित हमारा जाए जाए ना दालें जाए या ना दालें और अगर आप प्रेगन हो तो बिलके इग्नोर करें थोड़ा सा ग्लैप टेपर पॉडर वन फोर्स टीस्पून नहीं पॉडर लिया है आपके दलग्रा कुछ के डाल सकते हैं वन टीस्पून खिली पेस्ट बहुत ही अच्छी चेंट आ रही है आप चाहे है तो इसमें वेनिजर पर यूश कर सकते हैं बट चिली सॉस में वोड़ी वेनिजर एड है इसमें नहीं डाल गए हैं एड़ी आप शूर्ण अनिन दालेंगे वोड़का बचाटे रखियंगे वन टेबल स्पून के असका समें डाल दिया है इस पिंग वन चोटी कटोरी करेड लिया है इसमें वन टेबल स्पून कॉन स्टाल्स डाल देंगे अच्छे से मिक्स कर देंगे दो पिच रेट फूट कलर, रेट टामेटो फूट कलर लिया है हमने इसको ही अच्छे से मिक्स कर देंगे अगर लगे की रेट कम है तो थोड़ा साम और कलर डाल चक्ते हैं अब नहीं सारा पनिवी इसे में डाल रहेंगे पनिवी 65 बन के तयार है हमने इसको कोलरिंग के साथ सर्व किया है थोड़ा सा गार्णिश कर देते हैं थोड़ी सी हरीकटीवी धिनिया थोड़ी से स्प्रिंग अनियन इसके सेंट से मुझे कंट्रोल नहीं हो रहा है मैं तो चली खाने और अगर आपको भी एडिश अच्छी लगे तो प्लीज बनाए खाए और अपने कमेंट हमसे जरूर शेयर करें और अगर आपको मैं एडिश अच्छी लगे तो प्लीज लाइक करें शेयर करें, सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकोन को दबना ना भूले ताब कि हमारे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुचे थैंक्स वाचिंग, सी यू सूर तिन अनदा वीडियो